हाय दोस्तों, मैं advocate pappu kumar, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बात करूंगा शपथ पत्र कैसे बनाएं, शपथ पत्र में किन किन बातों को रखें। तो सबसे पहले शपथकर्ता का पूरा नाम, पता वह पहचान से जुड़ी चीज़ों को लिखें। शपथ पत्र में लिखा जाने वाला सभी बात स्पष्ट होना चाहिए और साफ-साफ दिखना चाहिए। हो सके तो शपथ पत्र को कंप्यूटर से टाइप करा लें। शपथ पत्र में कानूनी भाषा का कम से कम उपयोग करें। सिंपल और साधारण तथ्यों के साथ लिखें। शपथ पत्र में जो सत्य चीज है, जो आपके सर्वोत्तम ज्ञान में है, उस चीज को आप शपथ पत्र में लिखें। शपथ पत्र में भड़काऊ भाषा का इस्तेमाल कतई नहीं किया जाना चाहिए। शपथ पत्र कभी भी एक अधिवक्ता के समक्ष, पब्लिक नोटरी के समक्ष या किसी मजिस्ट्रेट के समक्ष ही बनवाना चाहिए। शपथ पत्र पब्लिक नोटरी से बनवाना हो या किसी मजिस्ट्रेट से बनवाना हो, शपथ पत्र में शपथकर्ता का हस्ताक्षर होना चाहिए, अधिवक्ता का हस्ताक्षर होना चाहिए, पब्लिक नोटरी का हस्ताक्षर मोहर होना चाहिए या मजिस्ट्रेट का हस्ताक्षर और मोहर होना चाहिए। शपथ पत्र जो है कोर्ट से एक मजिस्ट्रेट की ओर से बनती है और दूसरा पब्लिक नोटरी बनाते हैं। आपको शपथ पत्र की जरूरत पब्लिक नोटरी से पड़ती है या कार्यपालक दंडाधिकारी से। तो कार्यपालक दंडाधिकारी से जब बनवाना होगा तो भी एक अधिवक्ता का साइन चाहिए और एक अधिवक्ता के समक्ष आपको शपथ लेना है। दूसरा, नोटरी पब्लिक से चाहिए, उसमें भी एक अधिवक्ता से, अ, सिग्नेचर और मोहर की जरूरत पड़ेगा। शपथ पत्र में स्पष्ट और सरलता से अपने तथ्यों को बताना चाहिए। शपथ पत्र में वर्तनी और व्याकरण की गलतियों से बचना चाहिए। एक शपथ पत्र कोर्ट से बनने के बाद इन सब बातों को ध्यान में रखें, शपथ पत्र आप बहुत अच्छा से बना सकते हैं।
काहे रिसिया के फोन कइलू ह जान, हाल समाचार न बतैलू ह।